ASSALAM o ALAIKUM my YouTube family, welcome to Art of Cooking YouTube channel. तो आज हम अपने किचन में बनाने वाले हैं chili chicken की रेसिपी। मोस्टली रेस्टोरेंट में ये सर्व की जाती है, तो घर पे आप इसे किस तरह से बना सकते हैं आज इस रेसिपी में मैं आपको सिखाऊंगी। तो आपने वीडियो को फुल वॉच करना है। तो चले आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो chili chicken बनाने के लिए सबसे पहले चिकन की कटिंग करेंगे। तो उसके लिए यहाँ पे मैंने हाफ चिकन ब्रेस्ट लिया है। इसे आपने इस तरह से फ्लेक्स में कट कर लेना है। तो देखिए जिस तरह से मैं कट कर रही हूँ सेम इसी तरह से आपने भी चिकन को कट करना है। इस तरह से सारे चिकन ब्रेस्ट के फ्लेक्स बना लेंगे। अब नेक्स्ट हम चिकन को मैरिनेट करेंगे। तो चिकन को एक बाउल में शिफ्ट करेंगे। फिर इसमें ऐड करेंगे एक अंडा, 2 टेबलस्पून इसमें जाएगा कॉर्नफ्लोर, 1 टीस्पून इसमें ऐड करेंगे नमक, 1 टीस्पून ही इसमें जाएगा काली मिर्च का पाउडर, 1 टेबलस्पून इसमें ऐड करेंगे सोया सॉस। अब यहाँ इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और चिकन को तकरीबन 15 मिनट के लिए मैरिनेट होने के लिए फ्रिज में रख देंगे। तो 15 मिनट चिकन को मैरिनेट करने के बाद अब इसे फ्राई करेंगे। तो उसके लिए यहाँ पे मैंने ऑयल को मीडियम फ्लेम पे गर्म कर लिया था। अब एक एक करके चिकन को इसमें डालेंगे और फ्राई कर लेंगे। यहाँ आपने चिकन को तकरीबन 7 से 8 minute medium to low flame पे फ्राई करना है। जैसे ही चिकन पे लाइट गोल्डन ब्राउन कलर आ जाएगा तो चिकन को हम यहाँ से निकाल लेंगे। तो देखें चिकन पे लाइट गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। अब चिकन को ऑयल से निकाल लेंगे और एक साइड पे रख देंगे। अब बाकी के चिकन को भी इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो जब तक हमारा चिकन यहाँ पे फ्राई हो रहा है, तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे कर दें ताकि मेरे आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो देखिए बाकी का चिकन भी यहाँ पे फ्राई हो गया है। अब इसे भी हम साइड पे रख देंगे। अब नेक्स्ट हम chili chicken के लिए सॉस प्रिपेयर करेंगे। तो उसके लिए यहाँ पे एक बाउल में मैंने लिया है 1 कप गर्म पानी। फिर इसमें ऐड करेंगे 1 चिकन क्यूब। चिकन क्यूब को यहाँ पे अच्छे से डिज़ोल्व करेंगे। गर्म पानी में आपने चिकन क्यूब को अच्छे से डिज़ोल्व करना है। तो देखिए चिकन क्यूब यहाँ पे अच्छे से हल हो चुकी है। अब इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर, 1 टेबल स्पून इसमें ऐड करेंगे सोया सॉस, 1 टेबल स्पून ही इसमें ऐड करेंगे ऑयस्टर सॉस। अब यहाँ इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक साइड पे रख देंगे। अब नेक्स्ट chilli chicken की ग्रेवी को थिक करने के लिए एक कॉर्नफ्लोर की स्लरी सी बनाएंगे। तो उसके लिए यहाँ पे मैंने लिया है 4 टेबलस्पून पानी। फिर इसमें ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर, दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और एक साइड पे रख देंगे। अब यहाँ chilli chicken की सारी चीज़ें मैंने तैयार कर ली हैं। तो अब हम इसके कुकिंग प्रोसेस की तरफ चलते हैं। तो उसके लिए यहाँ एक कढ़ाई में मैंने लिया है 2 टेबलस्पून ऑयल। ऑयल को गर्म करेंगे, फिर इसमें ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून कटा हुआ लहसुन। लहसुन को तकरीबन यहाँ पे 30 सेकंड के लिए कुक करेंगे कि इसमें से अच्छी सी खुशबू आने लग जाए। नेक्स्ट अब हम इसमें कुछ वेजिटेबल्स ऐड करेंगे। तो उसके लिए यहाँ पे मैंने लिया है एक प्याज, एक शिमला मिर्च, 2 हरी मिर्चें और 2 ही लाल मिर्चें मैंने यहाँ पे इस्तेमाल की हैं। तो कटिंग आप इनकी देख सकते हैं। इसी तरह से आपने भी इन्हें बड़े बड़े क्यूब्स में कट करना है। और लाल मिर्चों को आपने तकरीबन 15 मिनट के लिए गर्म पानी में पहले भिगो के रखना है, फिर इसे काट के इस रेसिपी में इस्तेमाल करेंगे। अब लहसुन यहाँ पे फ्राई हो चुका है। अब ये सारी वेजिटेबल्स हम इसमें ऐड करेंगे और तकरीबन 30 सेकंड के लिए हाई फ्लेम पे इन वेजिटेबल्स को कुक करेंगे। वेजिटेबल्स को हल्का सा फ्राई करने के बाद अब जो सॉस हमने प्रिपेयर करके रखी थी वो इसमें ऐड करेंगे। 30 सेकंड के लिए इसे यहाँ पे कुक करेंगे। अब जो चिकन हमने फ्राई किया था वो इसमें ऐड करेंगे और हाई फ्लेम पे इसे 1 मिनट के लिए पकाएंगे। अब लास्ट पे जो कॉर्नफ्लोर की स्लरी हमने बना के रखी थी वो इसमें ऐड करेंगे और जल्दी जल्दी से इसमें चम्मच को चलाएंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना बने। कॉर्नफ्लोर ऐड करने के बाद अब इन सभी चीज़ों को यहाँ पे सिर्फ हाई फ्लेम पे 1 मिनट के लिए पकाएंगे और फ्लेम को ऑफ कर देंगे। चिकन बनकर बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे डिश आउट कर लेंगे। बहुत ही मज़ेदार और स्पाइसी ये चिली चिकन बनकर तैयार हुआ है। आप इसे Egg Fried Rice के साथ सर्व कर सकते हैं। Egg Fried Rice की रेसिपी मेरे चैनल पे मौजूद है, मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो अगर आपको मेरी ये चिली चिकन की रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर कर दें। साथ ही अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे कर दें ताकि इस तरह की क्विक और ईजी रेसिपीज़ आपको देखने को मिल सकें। नेक्स्ट रेसिपी तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।